आज दाउटनेट आप दाउटनेट पर अपने सभी गनेत रसायन विज्यान, भौतक विज्यान और जी विज्यान के दाउट्स का करो सपाया बश प्रशन के फोडों खीचो, एक ही प्रशन को क्रौप करो और तुरहं वेडियो सिलिशन पाओ अभी डाउटनेट करें हेलो दोस्तों हमारा प्रशन है प्रमानु जितनी चोटी वस्तु को सधान्तिक रूप से देखना क्यों असंभव है चाहे प्रियुक्त किये गए प्रकाश सुक्ष्मदर्शी के गुणता कुछ भी क्यों ना हो ठीक है तो देखो सुक्ष्मदर्शी से अगर किसी भी वस्तु सुक्ष्मदर्शी में प्रवेस कर लीया और सुक्ष्मदर्शी को फोक्सित किया गया है इसको देखने के लिए तो प्रकाश के तरंगदैर्य अगर लैमडा की बात करें तो प्रकास की तरंगदैर्य और वस्तु का जो साइज है यह दोनों एक कोटि का होना चाहिए ठीक है मतलब किसी वस्तु को देखने के लिए सुक्षमदर्सी में प्रकास का तरंग दैरिय वस्तु के साइज के तुल्य होना चाहिए अगर आप बात करो प्रमानू इस्पेक्टरम के तभी आप क्या करोगे देख पाओगे अगर तरंग दैरिय के कोटी का अगर वस्तु का साइज रहेगा तो अगर आप बात करो प्रमानु इस्पेक्टरम की भी ठीक है प्रमानु इस्पेक्टरम की अगर बात करो तो प्रमानु इस्पेक्टरम के द्रिश्य छेतर में प्रकास का तरंग दैरिय से बहुत ही छोटा होता है ठीक है प्रमानु जो होता है वो प्रमानु जो है वो इस्पे आकार काफी कम होता है ठीक है मतलब उसके तुल्य नहीं होता है जिसके कारण क्या होता है कि द्रिश से प्रकास के पर्योग से परमानु को कभी देखा नहीं जा सकता सुक्षमिदर्सी से किसी वस्तु को देखने के लिए क्या सर्त है कि वस्तु का आकार और पर्योगत प्रका आ चार्सो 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 बर